हेलो फ्रेंड्स, मैं आपको ये डिज़ाइन बताने जा रही हूँ कैसे बनाना है। छः फंदे ये, छः ये, छः, ऐसे ऐसे छः छः फंदे का डिज़ाइन बना हुआ है। मैं आपको बताती हूँ, आपने जितना बॉर्डर बनाना है बॉर्डर बना के फिर यहाँ से ये डिज़ाइन स्टार्ट हुआ है।
ये फोर्टीन रो का डिज़ाइन है।
चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैंने इतने फंदे डाले हैं और नीचे ये बॉर्डर बना लिया है और ये दो सीधे चार उल्टे, दो सीधे चार उल्टे, दो सीधे चार उल्टे, ऐसे ही ये मैं तीन बना के बता रही हूँ आपको। तो इसमें मैंने ये छः सिलाइयाँ डाल दी हैं। देखिए आठ सिलाइयाँ डाली हैं, एक दो तीन चार, ये आठ सिलाइयाँ यहाँ से नीचे से आठ सिलाइयाँ बना के फिर नौवीं सिलाई में डिज़ाइन है। मैंने छः डाल ली हैं। अब ये सातवीं सिलाई डालने लगी हूँ। ये देखिए फर्स्ट फंदा हम ऐसे ही उतारेंगे, सेकंड वाले को सीधा बुनेंगे, फिर हम चार फंदे उल्टे बुनेंगे, चार फंदे उल्टे, फिर ये दो सीधे, एक दो सीधे, फिर ये चार उल्टे, एक दो तीन चार, चार उल्टे, फिर ये एक दो सीधे, फिर ये चार उल्टे, फिर ये दो, ये जितने मेरे एक्स्ट्रा थे मैंने उनको सबको सीधा बुन लिया है। ये उल्टी सिलाई सारी उल्टी बुनेंगे। ये आठ सिलाइयाँ बन गई, दो चार छः आठ, दो सिलाइयों का ये एक बनता है, तो यह आठ सिलाइयाँ बन गई। अब नौवीं सिलाई में ये ध्यान से देखिए, ये फंदा हम उतार लेंगे, फिर यहाँ जाली बनाएंगे, ऐसे दो का एक करेंगे, पीछे से धागे को लेंगे, दो का एक,
फिर ये चार फंदे सीधे, एक दो तीन, ये चार,
चार, ये चार, चार फंदे हमने सीधे बुन लिए। फिर यहाँ एक करेंगे, फिर यहाँ दो का एक, यहाँ एक जाली बनाएंगे, दो का एक, फिर ये चार फंदे सीधे, तीन, चार, धागे को पहले पलटेंगे ऐसे, फिर ये दो का एक करेंगे, ये जाली बन गई। फिर ये चार फंदे सीधे, दो, तीन, चार, फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे ऐसे धागे इसको पलट के, फिर ये इसके अंदर से ऐसे घुमा के दो का एक कर देंगे, ये जाली बन गई। ये हमारे लास्ट में चार फंदे थे, चारों फंदे हैं। अब उल्टी सिलाई हम उल्टी बुनेंगे। ये हमारी रो आ गई, टेंथ रो है। इसको हम उल्टी सिलाई को उल्टा ही बुनेंगे।
अब ये इलेवेंथ रो है, सीधी साइड आगे।
एक फंदा ऐसे ही उतारेंगे, दूसरे फंदे को ये सीधा बुनेंगे, फिर हम धागा आगे करेंगे और ये धागे को ऐसे पलट लेंगे, इस फंदे को पलट लेंगे, फिर यहाँ दो का एक करेंगे, जाली बना रहे हैं, ये ऐसे जाली बन गई। फिर ये एक सीधा, फिर ये दो का एक करेंगे, ऐसे दो का एक किया। अब हमने यहाँ भी जाली बनानी है, ऐसे जाली बन गई। यहाँ एक कम किया था तो एक इधर बढ़ गया। अब इस फंदे के साथ भी इधर भी एक जाली बनाएंगे, ये ध-, इसको धागे को ऐसे घुमाएंगे और ये दो का एक करेंगे। फिर ये हम बीच में एक सीधा बुनेंगे, फिर ये दो का दो का एक करेंगे, फिर यहाँ इस फंदे के साथ एक जाली बनाएंगे, फिर इधर यहाँ पर दो का एक करेंगे, धागे को आगे पलट के दो का एक किया, ये ऐसे बनता जाएगा। फिर एक फंदा बुनेंगे, फिर यहाँ दो फंदे के का एक करेंगे और इसके साथ यहाँ एक जाली बना-, बुनेंगे और ये दो फंदे सीधे बुनेंगे और उल्टी सिलाई सारी उल्टी बुनेंगे। ट्वेल्थ सिलाई में उल्टी सिलाई सारी उल्टी।
अब फिर पहला फंदा उतारेंगे, दूसरा फंदा ऐसे सीधा बुनेंगे। ये बन, इसको सीधे वाले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, इधर वाले फंदा उल्टा बुनेंगे। और ये अब हम तीन का एक करेंगे, धागे को आगे करेंगे। ये हम तीन का एक करेंगे। ये बीच वाला फंदा हम आगे वाले फंदे को पीछे ले जाएंगे और बीच वाले को ऐसे आगे कर लेंगे। और अब यहाँ ये ऐसे तीन का एक करेंगे, ऐसे हो जाएगा। और फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे, फंदा हम ऐसे सीधा बुनेंगे, ये वाला फंदा हम उल्टा बुनेंगे और यहाँ पर हम तीन का एक करेंगे, ऐसे आगे वाला पीछे ले जाएंगे, पीछे वाले को आगे करके बीच वाले को आगे करेंगे। अब ये ऐसे तीन का एक कर देंगे। फिर ये एक जाली बनाएंगे, ये सीधा बुनेंगे। फिर यहाँ पर ये दो का एक करेंगे, एक यहाँ इस साइड जाली बनेगी, ऐसे बनता जाएगा। अब ये बीच वाला धागा आगे करेंगे और तीन का एक कर देंगे, ऐसे, ये ऐसे तीन का एक। फिर यहाँ एक जाली बनाएंगे, फिर ये फंदे सीधे बनेंगे और उल्टी सिलाई सारी उल्टी बुनेंगे। फंदा एक ऐसे उतारेंगे और ये सारी सिलाई उल्टी बुनेंगे। ये देखिए, ये ऐसे बनता जाएगा। ये फिर ऊपर से ऐसे चार उल्टे और दो सीधे ऐसे फिर ये स्टार्ट हो जाएगा। ये देखिए, ये ऐसे ही डिज़ाइन बनेगा। ऐसे ही हम ऊपर ही चार उल्टे और दो सीधे, ऐसे ही चार उल्टे दो सीधे बनाते जाएंगे। पूरा बनाएंगे तो ऐसे ही डिज़ाइन बनेगा, बहुत ही अच्छा बनता है। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करें और सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। Thanks for watching, bye bye.